चौदह हज़ार आठ सौ सत्तानवे को प्रसारित रूप यानी कि एक्सपैंडेड फॉर्म में लिखें। मैं इस संख्या के हर एक अंक को अलग रंग से लिख लेता हूँ ताकि हम आसानी से अंक का पता लगा सकें। चौदह हज़ार आठ सौ सत्तानवे हमें इसे प्रसारित रूप यानी कि एक्सपैंडेड फॉर्म में लिखना है, इसलिए आइए देखें कि इनमें से प्रत्येक अंक का स्थान क्या है। यह सात यहाँ इकाई स्थान यानी कि वंस प्लेस पर है, दहाई स्थान यानी कि टेंस प्लेस पर नौ है, क्योंकि यह नौ दहाइयों को दर्शाता है। यह सात इकाइयों को दर्शाता है। आठ सैकड़े स्थान यानी कि हंड्रेड्स प्लेस पर है, चार हजारवें स्थान यानी कि थाउजेंड्स प्लेस पर है। यह चार हज़ार को दर्शाता है और इसके बाद दस हजारवें स्थान यानी कि टेन थाउजेंड्स प्लेस पर एक है। आप देख सकते हैं कि जैसे जैसे हम एक स्थान बाईं ओर जा रहे हैं, उस स्थान की संख्या दस से गुणा हो रही है। इकाई स्थान, दहाई स्थान, सैकड़ा स्थान, हजारहवा स्थान, दस हजारहवा स्थान। आइए अब इनके वास्तविक अर्थ को समझें। यह एक यहाँ दस हजारवें स्थान पर है। पहले मैं यहाँ अंक के रंग के अनुसार एरो लगा देता हूँ ताकि इसे आसानी से प्रदर्शित किया जा सके। वास्तव में मुझे इस सिरे पर सात से शुरुआत करनी चाहिए। यह सात यहाँ पर सात इकाइयों को प्रदर्शित करता है, या ऐसे भी कह सकते हैं कि यह सात बार एक को दर्शाता है। ये दोनों कथन समान हैं और सात इकाइयों को दर्शाते हैं। अब हम नौ का स्थान देख लेते हैं। मैंने दाईं ओर से शुरुआत इसलिए की ताकि एरो एक दूसरे को ना काटें। तो नौ क्या प्रदर्शित करता है? यह नौ दहाइयों को प्रदर्शित करता है, यानी कि नौ बार दस को प्रदर्शित करता है। अगर हम दस जमा दस जमा दस को इस तरह लिखें तो यह नौ बार दस को लिखने के समान है। नौ दहाई को आप नौ गुणा दस या नब्बे भी कह सकते हैं। इसलिए मैं इसे सभी तरीकों से लिख लेता हूँ। ये इन सभी को दर्शाता है, नौ दहाई या नौ गुणा दस या नब्बे। अब हम आठ का स्थानीय मान पता कर लेते हैं और आठ यहाँ पर सैकड़े के स्थान पर है। यह आठ बार सौ को प्रदर्शित करता है। आप इसे आठ गुणा सौ या आठ सौ भी कह सकते हैं। और इसके बाद चार है। शायद आपने इसके बारे में अंदाजा लगा लिया होगा। यह हजारवां स्थान दर्शाता है, यानी कि यह चार बार हजार को दर्शाता है, जो कि चार गुणा हजार या चार हजार के ही समान है। चार हजार चार बार हजार के समान है। और अंत में यहाँ पर एक है जो दस हजारवें स्थान पर है, इसलिए यह एक दस हजार को दर्शाता है।
इसलिए एक दस हज़ार एक गुणा दस हज़ार के समान है, जो कि दस हज़ार के समान है। और इसके बाद इन्हें प्रसारित रूप में लिखने के लिए कहा गया है। इसलिए हम चौदह हज़ार आठ सौ सतानवे को इसके घटकों यानी कि कंपोनेंट्स के जोड़ के रूप में या फिर इन संख्याओं के जोड़ के रूप में लिख लेते हैं। यहाँ पर सात गुणा एक सात के बराबर है। चौदह हज़ार आठ सौ सत्तानवे को हम दस हज़ार जमा चार हज़ार जमा आठ सौ जमा नब्बे जमा सात के रूप में लिख सकते हैं। यह इस संख्या का प्रसारित रूप या एक्सपैंडेड फॉर्म है। हम इसे एक और तरीके से एक गुणा दस हज़ार जमा चार गुणा हज़ार जमा आठ गुणा सौ जमा नौ गुणा दस जमा सात गुणा एक भी लिख सकते हैं। प्रसारित रूप लिखने के लिए दोनों तरीकों का प्रयोग किया जा सकता है।